ओक्टोपस का नाम तो हमने कभी ना कभी सुनाई होगा लेकिन हमें ये नहीं पता कि वो एक्चूल में कहां पे होते हैं तो इनका जवाब ये है कि ओक्टोपस हर समुद्र में होते हैं और सभी जगा पे होते हैं लेकिन वो समदुर के इतनी गहराईयों में होते हैं कि जहाँ पे कोई चीज पहुँच नहीं पाती इसलिए वो कभी किसी का हाथ में नहीं आते नमबर दो आठा सो साट से लेकर दो हजार तक विश्वा में सबसे पुराने इनसान जिसने 122 साल और 164 दिन तक जिन्दा थे वो व्यक्ति फ्रांस जिनल्यूश कैलमेंट था नमबर तीन दुनिया में सबसे पुराना पेड़ ग्रैट बशिन ब्रिस्टल कॉन पाइन कैलिफोर्निया के वाइट माउंट में है और ये पेड़ 566 साल पुराना है नमबर चार एक फेमस जाज म्यूजिशियन चारली पारकर की मौच 34 साल में ही हो गए और जब उसकी मौथ हुई तब वो 60 साल के बुर्द जैसे दिखते थे वो इतने आलकोहल और नसीली दवा का सेवन करते थे कि वो 34 की उमर में भी 60 साल के बुर्दे जैसे दिखते थे नमबर पांच एक स्टड़ी में ये पाया गया है कि जो लोग सभी चीज़ें जकारात्मक सोचते हैं उनके आयू भी लंबी होती है और वो जल्दी बुड़े भी नहीं दिखते इसलिए हमेसा पॉजिटिव सोचे नमबर छे एक रिसर्च में ये पाया गया है कि जो लोग टमाटर का खाने में ज्यादा उप्योग करते हैं और जो टमाटर का सेवन्स ज्यादा करते हैं उन्हें हार्ट डिसीज और हार्ट एटेक के चांसे कम हो जाते हैं नमबर साथ चाइना में 20 साल तक एक स्टडी की जिसमें उन्होंने पाया कि जो लोग एनिमल का मांस खाते हैं और जो लोग वेजिटेरियन खाते हैं उन दोनों में उसने ये पाया कि जो लोग मांसा हारी थे उन लोगों की मृत्यूदर ज्यादा थी और जो वेजिटेरिय थे वो बिमार भी कम परते थे और उनका माइड भी शार्क था और वो जल्दी गुसा भी नहीं करते थे नमबर आठ ये सभी इंटेलिजेंट और फेमस इंसान वेजीटेरियन थे लेनाडो डाविंसी, हैंरी फोर्ड, ब्रैट पिट, अलबर्ट आइंस्टेंड, ओजी ओजबॉन और ये हिटलर भी ये सभ वेजीटेरियन थे अगर कोई वोमन प्रेगनेट है तो उनकी मैक्सिमम डिलिवरी नौ मैने तक हो जाती है लेकिन एक ब्यूला हंटर नाम की महिला है जिनकी डिलिवरी एक साल और दस दिन के बाद हुई मतलब उनका बच्चा एक साल तक उसकी माँ के पेट में ही रहा गिनीज बुक ओग वर्ल्ड रेकॉर्ड में भी इस महिला का नाम है जिसकी प्रेगनेंसी लंबी चली नमबर दस पूरी पूर्थवी पर टोटल 725 सांप की प्रजात्या है उनमें से 250 सांप की प्रजात्या ऐसी है जो एक ही बाइट में किसी भी इंसान को मार देती है थैंक यू फोर वचिंग दिस वीडियो प्लीज लाइक एन सब्सक्राइब